नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे agricultre और पशुपालन से संबंधित क्वेश्चनों की, जो कि हमारे आने वाले एग्जाम, जो एसआई का एग्जाम है जो 2 दिसंबर को है, और साथ ही जो कांस्टेबल का एग्जाम है उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं ये क्वेश्चन, क्योंकि आने वाले एग्जाम में 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे हैं जो agricultre और पशुपालन से संबंधित पूछे जाने वाले हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ रहा हूँ। साथ दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया है जो agricultre इंस्पेक्टर के एग्जाम में पूछे गए हैं, जिसकी एडवर्टाइजमेंट नंबर थी छः दो हज़ार सोलह। क्योंकि एचएससी में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार रिपीट होते हैं, इसी को ध्यान में रखते हुए मैं आज आपके सामने वीडियो लेकर आ रहा हूँ। साथ ही दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर का बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबाएँ ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। साथ दोस्तों अगर आप किसी भी एचएससी एग्ज़ाम या एचटेट से संबंधित तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि मैं आपको सभी स्टडी मटेरियल इस पर उपलब्ध कराऊंगा। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, जैविक खाद उर्वरकों से बेहतर होती है क्योंकि, इसके ऑप्शन दिए हुए हैं, यह जल धारण क्षमता और मृदा संरचना में सुधार लाती है। बी ऑप्शन देख सकते हैं आप, इसमें पोटेशियम नाइट्रोजन उपलब्ध कराती है, यह पीड़कों से रक्षा करती है। डी ऑप्शन है यह अपतृणों यानी कि खरपतवार से रक्षा करती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए, यह जल धारण क्षमता और मृदा संरचना में सुधार लाती है। जो जैविक खाद होती है वो जल धारण क्षमता और मृदा संरचना में सुधार लाती है। सेवेंटी वन क्वेश्चन है, डैश प्रणाली सतह के नीचे मृदा से अतिरिक्त जल को हटाने में सहायता करती है। तो इसके ऑप्शन दें सतह सिंचाई, बी ऑप्शन ड्रिप सिंचाई, सी ऑप्शन नलकूप सिंचाई और डी ऑप्शन है पटिया जल निकासी। तो इसका राइट आंसर रहेगा डी, जो पटिया जल निकासी होती है जो कि मृदा से अतिरिक्त जल को हटाने में सहायता करती है। सेवेंटी टू क्वेश्चन है, डैश विधि में बीजों की प्रसुप्त अवस्था भंग करने के लिए बीजों को शक्तिशाली अम्लों से संबंधित किया जाता है। इसके ऑप्शन दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं, स्तरीकरण, अम्लीकरण, उत्पाटन या फिर मानकीकरण। तो इसका राइट आंसर रहेगा प्रच्छान, इसका ऑप्शन सी राइट रहेगा, जो कि इस विधि के द्वारा हम बीजों की जो प्रसुप्त अवस्था जो भंग करने के लिए बीजों को शक्तिशाली अम्लों से संसाधित किया जाता है। सेवेंटी थ्री क्वेश्चन है, सेवेंटी थ्री क्वेश्चन पूछा है इसमें, पद्धतियों के उस क्रम का अभिनिर्धारण करें जो मशरूम की खेतीबाड़ी में अपनाया जाता है। यानी कि जो मशरूम की खेती होती है, हरियाणा का प्रथम स्थान है सोनीपत जिले का मशरूम की खेती में। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो मशरूम उत्पादन में किसका फर्स्ट स्थान है, तो इसका राइट आंसर रहेगा सोनीपत का। तो आइए दोस्तों देखते हैं जो इसका अभिनिर्धारण है, यानी कि जो खेती बाड़ी होती है मशरूम की, उसके बारे में देखते हैं अभी कैसे किस प्रकार से ये बोई जाती है। तो इसमें पहले देख रखे हैं ऑप्शन, आप देख सकते हैं। तो इसमें क्या होता है कि पहले बुआई होती है, उसके बाद क्या होता है यानी कि बोयाना होता है इसमें, और जो सेकंड है इसके बाद तीसरे नंबर पे क्या होएगा इसके अंदर, इसमें होएगी तख्ताबंदी, और जो फोर्थ नंबर पे लास्ट में क्या होगा, कटाई।
तो आप देख सकते हैं इसका राइट आंसर रहेगा डी। एग्जाम में पूछा जा सकता है इस प्रकार से जो मशरूम की खेती बाड़ी होती है कि उसमें किस प्रकार का क्रम चलता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सेवेंटी फोर क्वेश्चन है हमारा। ब्रेसिका नापूस के बीजों राजिका तेल बीज से प्राप्त किया जाने वाला हिरुदिन एक डैश है। तो इसके ऑप्शन देख सकते हैं आप, रक्तशोधक, रक्तस्कंदरोधी, रक्तस्कंदक, रक्तस्थूलक। तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारा बी। सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है हमारा। डैश तंबाकू किरमिर और सलजम किरमिर का हेतु अभिकर्ता है, यानी कि जो तंबाकू का रोग है और जो सलजम का रोग है, यानी कि उसका रोग का कारण क्या है? फफूंद है, जीवाणु है, प्रोटोजोआ है, विषाणु है। तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारा विषाणु। विषाणु जो है तंबाकू में और सलजम में रोगों का अभिकर्ता है। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है। एक जीन की विनिर्दिष्ट अवस्थिति विस्थल डैश पर होती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा गुणसूत्र, यानी कि क्रोमोसोम। जो भी, जो कि किसी भी जीन की जो स्थिति होती है, अवस्थिति होती है, उसके गुणसूत्रों पर, क्रोमोसोम पर निर्धारित करती है। जैसे गेहूं में 46 गुणसूत्र होते हैं। सेवेंटी सेवन क्वेश्चन है। इच्छा से जीनों का परखनली हस्तोपचार डैश है। तो इसका राइट आंसर रहेगा अनुवांशिकी इंजीनियरिंग, यानी कि जो जो जीन होते हैं, जो परखनली में उसका उपचार किया जाता है, वह अनुवांशिकी इंजीनियरिंग कहलाती है। सेवेंटी एट क्वेश्चन है दोस्तों। हरित लवक का डीएनए डैश है। तो इसके ऑप्शन दे रखे हैं ए रेखित, यानी कि सीधी रेखा में, अंडाकार, या फिर वृत्ताकार, या फिर वर्गाकार। तो इसका राइट आंसर रहेगा वृत्ताकार में होती है। जो हरित लवक होते हैं उसका जो डीएनए होता है वो वृत्ताकार अवस्था में पाया जाता है। सेवेंटी नाइन क्वेश्चन है। बछड़ा पालन की किस विधि में बछड़े को माँ से दूर किया जाता है? ऑप्शन दिए उन्होंने ए तरंग विधि, बी चूषण विधि, सी स्तनदायी विधि और डी स्तन्यमोचन विधि। तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारा स्तन्यमोचन विधि, यानी कि डी ऑप्शन है, जिसमें बछड़े को माँ से दूर किया जाता है। बछड़ा पालन की यह पद्धति है स्तन्यमोचन। एट्टी क्वेश्चन है, अर्ध गहन प्रणाली कब ली जाती है? तो इसके ऑप्शन दे रखे हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारा ए, यानी कि मुक्त उपलब्ध स्थान समिति है। अर्ध गहन प्रणाली कब ली जाती है? मुक्त उपलब्ध स्थान समिति है। जो गैस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एट्टी वन, एक ही खेप में पाले जाने वाले एक समान आयु के चूजों का समूह एक डैश कहलाता है। ऑप्शन दे रखे हैं कृषक, शाब, खस्सी मुर्गा, अंडे सेना। तो इसका राइट राइट आंसर रहेगा हमारा बी, जो कि एक ही खेप में यानी कि एक ही उसमें पाए जाने वाले समान आयु के चूजों का समूह क्या कहलाता है? शाब कहलाता है। जो कि जैसे मुर्गियों के जो चूजे होते हैं जो कि एक ही आयु के समूह के होते हैं वे शाब कहलाते हैं।
एट्टी टू क्वेश्चन है, कुक्कुट पालन की निम्नलिखित में से कौन सी आवास व्यवस्था सबसे पुरानी है और वहाँ प्रयोग की जाती है जहाँ ज़मीन की कोई कमी नहीं है? तो इसके ऑप्शन दे रखे हैं अर्धगहन प्रणाली, स्वतंत्र विचरण विस्तृत प्रणाली, गहन प्रणाली या वलन इकाई प्रणाली। तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारा बी, जो कुक्कुट पालन की होती है इसमें यह अवस्था सबसे पुरानी है, वह प्रयोग की जाती है जहाँ ज़मीन की कोई कमी नहीं है। यानी कि जो कुक्कुट पालन होते हैं उसमें स्वतंत्र विचरण करते हैं जो उनके चूजे होते हैं, और इसे विस्तृत प्रणाली भी कहते हैं। 83 क्वेश्चन है, मवेशियों को दिए जाने वाले सभी पोषक तत्वों में से कौन सा सर्वाधिक अनिवार्य और सबसे सस्ता है? तो इसके ऑप्शन दे रखी हैं ए जल, बी प्रोटीन, सी विटामिन और डी कार्बोहाइड्रेट। तो इसका राइट आंसर रहेगा ए, क्योंकि जल बहुत ही सस्ता है और इसमें पोषक तत्व सभी अनिवार्य होते हैं, अनिवार्य रूप से पाए जाते हैं। 84 क्वेश्चन है, डैश चारे का वह हिस्सा है जो सारा पानी हटा देने के बाद शेष बचता है। इसके ऑप्शन दे रखे हैं कच्चा प्रोटीन, बी खनिज, सी कार्बोहाइड्रेट, डी सूखा पदार्थ। तो इसका राइट आंसर रहेगा डी, यानी कि जो सूखा पदार्थ होता है चारे का वह हिस्सा है जो सारा पानी हटा देने के बाद शेष बचता है, यानी कि चारा सूखने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 85, 85 क्वेश्चन पूछा हुआ है, आमतौर पर भैंसों, भेड़ों और बकरियों में पाए जाने वाले रक्तस्रावी रिक्त रक्तपूतिता का क्या उपचार है? तो आप इसके ऑप्शन देख सकते हैं, ए दे रखा है, बी है, सी, डी। तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारा सी, सल्फाडायमाइडीन का इंजेक्शन और ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन का इंजेक्शन, यानी कि जो आमतौर पर भैंसों, भेड़ों और बकरियों में पाए जाने वाला रक्तस्रावी रक्तपूतिता का उपचार है, यानी कि जो रक्त का जो स्राव होता है उसका जो उपचार है इसमें इन इंजेक्शनों के लगाने से ठीक किया जा सकता है। नेक्स्ट है 86, एक हल में कितने बुनियादी घटक होते हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा सी, यानी कि पाँच, यानी कि जो एक हल होता है उसमें पाँच प्रकार के बुनियादी घटक होते हैं। 87 क्वेश्चन है, खुदाई और निराई करने के लिए खेतीबाड़ी के बीच के कार्य में निम्नलिखित कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है? यानी कि आप देख सकते हैं इसके ऑप्शन है कुदाली, मुंगरी, फावड़ा, खिलौ-, खिलना। तो इसका राइट आंसर रहेगा ए, जो कि खुदाई और निराई के लिए खेतीबाड़ी के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण है कुदाली, यानी कि कसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88, ऊन को हटाने के लिए निम्नलिखित कौन सा उपकरण इस्तेमाल किया जाता है? लकड़ी का पिन, शियरर, चर्मकार, गहने की मशीन। तो इसका राइट आंसर रहेगा बी, यानी कि जो ऊन को हटाने के लिए जो शियरर उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एट्टी नाइन क्वेश्चन है हमारा, आप इसमें देख सकते हैं। फसल गहाने के बारे में निम्नलिखित कौन सा वक्तव्य सही है? तो इसके ऑप्शन है ए, यह अनाज के खाद्य हिस्से को उसके अखाद्य हिस्से से अलग करने की पद्धति है, यह अनाज को भूसे से अलग करने की पद्धति है, यह खेतों में फसल काटने की पद्धति है, और डी है यह बीजों को मृदस्था पर छितराने की पद्धति है। तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारा ए, यह अनाज के खाद्य हिस्से को उसके अखाद्य हिस्से से अलग करने की पद्धति है, यानी कि फसल गहाने के बारे में। जो फसल गहाने हैं इसको इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। जो फसल गहाने विधि में क्या होता है, अनाज के खाद्य हिस्से को और अखाद्य हिस्से को अलग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नाइन्टी, नाइन्टी क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से उपकरणों का उनके कार्य के साथ मिलान करना है, जैसे कि लकड़ी का डंडा। लकड़ी का डंडा किस काम के लिए आ जाता है? तो इसका सी होगा, ज्वार के गुल्लों से अनाज को अलग करना। और जो सेकंड है हाथ चक्की, हाथ चक्की से क्या करते हैं, आटा पीसते हैं। जैसे कि पुराने टाइम में हम हाथ से ही आटा चक्की चलाते थे, आटा पीसते थे। और जो थर्ड है लकड़ी की पिन, तो इसका राइट आंसर रहेगा लकड़ी की पिन से क्या करते हैं, ज्वार के गुल्लों से बाहरी आवरण को हटाना। और जो डी है बांस की टोकरी, इसका पता है आपको, जो अनाज होता है उसकी या फिर कोई भी फसल होती है उसकी उपज को ढुलाई करने के लिए इसमें इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं नाइन्टी वन, नाइन्टी वन क्वेश्चन है हमारा। एक जैविक खेत की, जैविक खेत में मृदा की अवस्था के बारे में निम्नलिखित कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? तो इसके ऑप्शन देख सकते हैं आप। तो इसका राइट आंसर रहेगा ए, उच्चतर थोक घनत्व। एक जैविक खेत में मृदा की अवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? तो इसका राइट रहेगा उच्चतर थोक घनत्व। बाकी इसके सही रहेंगे, उच्चतर जल धारण क्षमता भी रहेगी, उच्चतर मृदा श्वसन भी रहेगा, और उच्चतर सूक्ष्म जीवी जैव द्रव्यमान, यानी कि जो सूक्ष्म जीवी होते हैं वह भी विद्यमान रहेंगे जैविक खेत में, जिसमें किसी प्रकार का रासायनिक उर्वरक न डाला गया हो। 92 क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित कौन सा कचरा वनस्पति खाद्य बना, खाद बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन देख सकते हैं। ए गोश्त, हड्डियाँ व मछलियों के अवशेष, बी पका हुआ और तैयार भोजन, सी लकड़ी या कोयला या कोयले की राख, और डी ऑप्शन है टी बैग, काफ़ी चूरा, काफ़ी फिल्टर और पेपर टावल। तो इसका राइट आंसर रहेगा डी, जो कचरा वनस्पति खाद बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, इसका आंसर ये रहेगा डी। 93 क्वेश्चन है, वानस्पतिक खाद डालने हेतु प्रयुक्त भूरी सामग्री डैश से संबंधित होती है। तो इसके ऑप्शन दे सकते हैं नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, कार्बन और फास्फोरस। तो इसका राइट आंसर रहेगा सी, जो वनस्पति खाद डालने हेतु प्रयुक्त भूरी सामग्री जो होती है वो कार्बन से समृद्ध होती है, यानी कि जो वनस्पति खाद होती है उसमें कार्बन की मात्रा ज़्यादा होती है। 94 क्वेश्चन है, हरित खाद के लिए एक फल अफलीदार फसल कौन सी है? लोबिया भी जो है फलीदार है, ग्वार भी फलीदार होती है और सन भी फलीदार होती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा बी, गाजर अफलीदार फसल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 95 क्वेश्चन दे रखा है इन्होंने। 95 क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान करें और सही विकल्प पर निशान लगाएं। तो इसके ऑप्शन दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। ए नाइट्रोकारी जीवाणु, तो इसका राइट आंसर रहेगा मूल ग्रंथि, यानी कि जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है, जो नाइट्रोकारी जीवाणु होते हैं वो जड़ में समाये होते हैं, ये मूल ग्रंथि में होते हैं। और जो सेकंड है एजिटोबैक्टर, तो इसका राइट आंसर रहेगा जैव उर्वरक। जो एजोबैक्टर होते हैं वो जैव उर्वरक होते हैं। और सेसबेनिया, तो इसका राइट आंसर का जैव भार उत्पादन की उच्च दर, इसका वन। और जो पोनगेमिया होता है तो इसका राइट आंसर रहेगा हरित पर्णधारी खाद्य फसल, इसका राइट आंसर रहेगा ए। नेक्स्ट हमारा 96, 96 क्वेश्चन है, डैश जल स्थान प्रकाश और खनिजों के लिए फसल पादपों से प्रतिस्पर्धा करते हैं। तो इसके ऑप्शन दे रखे हैं अपतृण यानी कि खरपतवार, फल पादप, पुष्पन पादप, सजावटी पादप। तो इसका राइट आंसर रहेगा ए, यानी कि जो फसल बोते हैं हम उनके साथ जो अवांछित पौधे हो जाते हैं वे फसलों और पादपों से प्रतिस्पर्धा करते हैं, यानी कि वो एक्स्ट्रा स्थान भी घेरते हैं और जल भी लेते हैं उनसे। नेक्स्ट क्वेश्चन 97, 97 क्वेश्चन है, खरपतवार को नियंत्रित करने की एक विधि है, जुताई, बुआई, सिंचाई, घास पत्ते से ढकना। तो इसका राइट आंसर रहेगा घास पत्ते से ढकना, यानी कि जो खरपतवार होती है इन पर घास पत्तों से ढक देते हैं तो यह ऊपर नहीं उगती उगती यह इनको बढ़ने से रोकता है। 98 क्वेश्चन है, नाइट्रोजन की अल्पता के लक्षण पहले डैश पत्तियों में दिखाई देते हैं, पुरानी, नई, सबसे ऊपरी, निचली। तो इसका राइट आंसर रहेगा ए, यानी कि जो नाइट्रोजन अगर किसी पौधे में नाइट्रोजन की कमी है तो उसकी जो सबसे पहले जो कमी वो पुरानी पत्तियों में दिखाई देगी, वो सूखने लगती है। 99 है, पुष्पोद्यान लगाने की शतगुणी प्रणाली को डैश प्रणाली भी कहा जाता है, विकर्णीय, वर्गाकार, आयताकार, षटकोणीय। तो इसका राइट आंसर रहेगा डी, षटकोणीय, यानी कि जो पुष्पोद्यान है, पुष्पों का बगीचा है, उसको लगाने की शतकोणीय प्रणाली को षटकोणीय प्रणाली भी कहा जाता है। और लास्ट हंड्रेड क्वेश्चन हमारा, बागवानी फसलों में पीड़क उपचार का सिद्धांत कौन सा है? सहिष्णुता, उन्मूलन, स्थानांतरण, एकीभवन। तो इसका राइट आंसर रहेगा बी, जो उन्मूलन है वो बागवानी फसलों में पीड़क उपचार का सिद्धांत है। Thanks for watching this video. दोस्तों अगर आप वीडियो को अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।